विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्ट्रिय महासचियों सांसर संजे कुमार ज्हाजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मुख मंत्री सम्राट चौषरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभा में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिल्कुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जो इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो चालिस का चालिस सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कटबंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रह करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार बित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परभारी आदने मिनोत तावडे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिधा हरास्टिय सा मीडिया परभारी संजे मह्यूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारत्वी जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पाचो पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालीश सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। आदने विनुत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवश्कार, बिहार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, भारतिय जन्ता पारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पारटिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिये जनता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जनतादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोग जनशक्ती पारटी 5 सीटों पर। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा 1 सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है। इसमें बारतिय जनतापार्टी पश्चिम चंपारन, पूर्वी चंपारन, आउरंगाबाद, मदुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, 17 सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर इंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सरकारिये जो नारा है, वो जमीन पर उतारेंगे, बहुत-बहुत धन्यवाद. अजये लोक मूर्चा मूर्चा काराः मूर्चा काराइब।, यदि आप किर्प्या सांथ हो जाएं तो इस आहलादित विशय और विहार विजय की गाथा से आपको सुपरिचित कराने के लिए विहार के माननिय या सस्वी प्रभारी और हमारे रास्तिय महमंत्री वानिय विनोत तावरे जी है हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यच और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौदरी जी है जनता दलिव के यसस्वी रास्तिय महमंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार जाजी है लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यच पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी है हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यच स्री रजनीश कुमार जी है हम सर्व प्रसम आग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यच स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आधरणी गृह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिनतापाटी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूख जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितिश कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागण से एक बहुत अच्छे सोहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को पाँच सीट मिली है म मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें ह मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्ट्रिय महासचियो सांसर संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनिय बिनोत ताबरे जी उपमुख मंत्री सम्राठ चोधरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे सा थी है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइंस फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लग लग रहे थे उस बार भी मार्जिन आ और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहें या जो काम हुआ है, लोगों की आकांच्छा बढ़ी है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी, तो बिहार में जो डबलपिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर, तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन ह रहा है, निसीत रुप से आने वाले चुनों में बिहार जो 40 का 40 सीट है, वो 2024 में इंडिये कटबंदन लेके आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रह करेंगे कि आपको सम्भोधित करें। सामीडिया परवारी सेंजय मयूग जी, हिंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सीख जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले वार हम लोग तीन पार्टिय के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भारत्वी जनता पार्टी, हिंदोस्तानी अवाम मोर्च, लोग जन सकती पार्टी और दर्सन में आजने ग्री मंत्री जी के माग दर्सन में, आजने रास्टिय दक्ष जपी नड़ा जी के माग दर्सन में, और बिहार के मुक मंत आजने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आजने चिराग पासवान जी, आजने जीतना मां जी जी, आजने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाओ लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आजने बिनो तावड़े ज चौबिस में, फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। भारी मानने विनो तावड़े जी, मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनो तावड़े जी से कि आपको संबोधित करा। और राष्टिय नुकमोर्चा। सबी 40 सीटों पर पूरा एंडिय की सबी पार्टिय अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सबी सीटे जीत कराएगी। यह हमारा विश्वास है। हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिय लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिय के साथ लड़ेगी। जनतादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिय के साथ लड़ेगी। लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर। और राष्टियल लोक मोर्चा 1 सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है। इसमें बारतिय जनतापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतनासाईब, पाटली पुत्र, आराण, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जाहनाबाद, और शिवार, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, इंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्याच्छ, और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जाजी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्याच्छ पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्याच्छ स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्याच्छ स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समरार चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहा आदरिनी चिराग पासवान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदरिनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निशित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता देलिव के रास्तिये महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संभोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निवेप्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीविनोत ताबरे जी उप मुक्रमंत्री सम्रार चोधरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देख तोर करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाब है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना assessment नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लो लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो inspiration है लोगों का inspiration बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉन्फरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और र प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी अमारे विधारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मयूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में चालिस की चालिस सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्टिय जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बड़ा है ज RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बदनवाद। आदने विनूत तावरेजी से कि आपको संभोधित करें। नमस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट सोला सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ति पार्टी पाच सीटों पर। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतनासाहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उप्मुख मंत्री, श्री सम्राट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्ध्या जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक, स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सरव प्रसम आग्ड़ा करेंगे, अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर बिराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राइच चोधरी जी बड़े भाई संजय जाजी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितिर्स कुमार जी जीतर नाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टारगेट रखा है चालीस को चालीस सीट जीतने का उसमें निश्यत रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार जहाजी से कि आपको संभोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रभान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मंत्री सम्राठ चौखरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही ह बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां डो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना assessment नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो development का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो inspiration है लोगों का अज inspiration बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुखमंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार वित्रों आज इस प्रेस कॉन्फरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परभारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा ज लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिजा रास्टिय सामीडिया परभारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्टिय जन्ता पार्टियों का सयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे जन्तानी अवाम मोर्चा और आरलस पी उस समय था जो आरलम के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जितना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बदनवाद। आदने विनूत तावरे जी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बिहार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पारटी, जनता दल युनाइटेड, लोग जनशक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पारटिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनतादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोग जनशक्ती पारटी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिय जनतापार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर माराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पटना साहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराब सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपूरा गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे और फिर एक बार मोधी सिवर और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री श्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ध्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राड चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधान मंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पासवान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग भीहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें। मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनीय प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है। उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है। जो प्रभारी हैं अधरनी बिनोत ताबरे जी, मुक्रमंत्री सम्रार चौषरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष हैं संजीय मयूग जी इतने सारे साथ ही है। बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया। हम को तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है। और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में। और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है। जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में। में इंडिये कठ बंदन लेके आएगा। अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और विहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौदरी जी से आग्रह करेंगे कि आपको सम्भोधित करें। जे नमस्कार वित्रों। जे मयुक जी। हिंडुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी। आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रीत में बिहार में 40 की 40 सीर जीतने का लक्ष हमारा है। और पीछले वार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे। पार्टिय जनता पार्टियों, लोग जनसक्ती पार्टियों और जनता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है। जो पिछले बार महा गटवंदन में थे। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार क के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आदने बिन सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बहुत दनवाद। इनुत तावरेजी से क्या आपको संभोधित करा। ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटें जीत कराएंगी, ये अमारा विश्वास है, हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, ये हम आपको गोशिक करेंगे, और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिये जनता पार्टी 17 सिटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल यूनाइटेट 16 सिटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जनशक्ती पार्टी 5 सिटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सिट पर, और राष्टियल लोकमोर्चा 1 सिट पर, ऐसे सिटों का बट्वार आमने आपस ने कर लिया है, इसमें भारतिये जनता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर और सासाराम, 17 सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सीतामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवार, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी से अगए, और हमारे रास्टिये महमंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराच चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी रास्टिये महमंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्ध्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से प्यापको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरणी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्तापार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को द लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सोहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीड मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलात हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग स करनाता देलिव के रास्तिये महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करेंगे तो मैं धन्यबाद देता हूं कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनीय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनी बिनोत ताबरे जी उपमुक मंत्री सम्रार चौधरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस भाब है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काटने इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहे या जो काम हुआ है लोग करता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो चालिस का चालिस सीठ है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आए बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहा स्थित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसकती पार्टी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मयूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्टीय जनता पार्टीयों का सहीयोग हम लोग के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टीयों के सबके नेताओं के सहीयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आदने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बदनवाद। आदने विनुत तावरेजी से के आपको संभोधित करें। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पारटी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कराएंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशित करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट सोला सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ति पार्टी पाच सीटों पर। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महाराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, इंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे चालीश सिटों पर इंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोधी से लिएगे, और हमारे रास्किये महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्व्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराच चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी रास्किये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्ध्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्व्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्व्यक्ष श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्व्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राश्ट्य ध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जाजी जद्यू के जो राश्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देना हूँ चालीस की चालीस सीड़ जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिह के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितिर्श कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी गाम बिलास को पा बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है चार सो पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंग से कि आपको संभोधित करें। मुक्रमंतरी सम्राठ चौहरी जी, हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही हैं। जी तैसा नहीं था एक दो को छोड करके, जहां डो लाक से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव है। और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्षन है। जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में। मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है। लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्मेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर। तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो चालिस का चालिस सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मं और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार बित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परभारी आदने बिनोत तावरे जी जनता दिलियू के नेता और राजसवा के सांसर दादने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे रिजा रास्टिय साम वीडिया परभारी संजे मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जनता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर चालिस की चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बहुत धन्यवाद, आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं, उस प्रतीक्षा के संदर में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे, हमारे यसस राष्ट्रिय महामंत्री और बहार के सणाव प्रभारी मानने विनोत तावरेजी, मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे, नवस्कार, बहार एंडिये के सभी आधनिया निताधन, परतिय जनता परटी, जनता दल युनाइ लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लोक मोर्चा, ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी, और सभी सीटे जीत कर रहेंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है ये हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर NDA लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भार्टिय जन्ता पार्टी 17 सीटे NDA के साथ लड़ेगी जन्ता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर NDA के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टिय लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिय जन्ता पार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उज्यारपूर बेगु सराय नवादा पटना साहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जाहनाबाद और शिवार लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली अजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई इंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी से और राष्टिय महामंत्री वानिये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अध्यक्ष श्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ आधरनी ग्री मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर बिराजमान बिनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जाजी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभ सम्मानित नेता, हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी, और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी, और सभी नेताओं से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसम बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंवाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनिय बिनोत ताबरे जी उप मुक्र मंत्री सम्रार चौधरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजीय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार गी 2019 में जो उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्षन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनत होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जिस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पाटी के परवारी आदने विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिधा रास्टिय सां मीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदान मंत्री जी के नित्रीत में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्तिय जन्ता पार्टी, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टीयों का सयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टीयों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जितनामां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। ने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। ऐसे सभी का जो एंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटें जीत कराएगी। कि यह हमारा विश्वास है, हमने कहा था कि 48 घंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भार्तिय जन्ता पार्टी 17 सिटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सिटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सिटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सिट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सिट पर। ऐसे सिटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें भार्तिय जन्ता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतनासाहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अद्ध्यक्ष, और उपमुख मंत्री, श्री सम्राट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद श्री संजे कुमार्ध्या जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, पोर विधायक, स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सरव प्रसम आग्ड़ा करेंगे, अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देना हूँ लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितिर्श कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी गाम बिलास को पाच सीट मिली हैं मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ ह बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता देलिव के रास्तिये महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिम मंत्री जी का बिसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इन्वाल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फ जोघरी जी, हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्श है संजय मयूग जी इतने सारे साथ ही हैं, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाईन्स फिक्स हो गया, हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई final बात हो पाही है, और जो हमारे नेता है न दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाब है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है ल लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार बित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परवार अधनिय मिनोत तावडे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आधनिय संजय जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे विजा रास्टिय सांसद मिडिया परवारी संजय मयूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्तिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पाटीयों का सईयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचों पाटीयों के, सब के नेताओं के सईयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद। ने विनूत तावरे जी से क्या आपको संबोधित करें। ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटें जीत कराएगी। यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 घंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भार्तिय जन्ता पार्टी 17 सिटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सिटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सिटों पर, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सिट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सिट पर। ऐसे सिटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, इंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट, ऐसे चालीज सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सिटों, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी है, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्याच्च और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी है, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नौ निर्वाचित राज्य सभासांसद स्री संजय कुमार्ध्याजी है, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्याच्च पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी है, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्याच्च श्री रजनीश कुमार्ध्याजी है, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्याच्च श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। और भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश अध्याच्च श्री नडड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूं। बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देनों, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है। और देश के प्रदानमंत्री जो 400 पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है। निश्चित रूप से हम अपने विहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितिर्श कुमार जी, जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सोहातपूर बातावरण में लोगज जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें। मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनीय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवाल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनी बिनोत ताबरे जी उप मुख मंत्री सम्राट चोहरी जी हमारे राजूत वभारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नह 2019 में जो हम लोग लड़ रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभा में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का टते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहे हैं या जो काम हुआ है लोगों की आख अंच्छा बढ़िये है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है नसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारती जनता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजेजा जी लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास के प्रदेश के अद्यक्ष राजूतिवारी जी अमारे रिधा रास्टिय सांवीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्टीय जन्ता पार्टी, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टीयों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बहुत दनवाद। आदने विनुत तावरेजी से कि आपको संभोधित करें। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, 17 सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपुरा, गोपालगंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट, ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सिवर, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री श्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से प्यापको संबोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरणी ग्रीह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पाटी के प्रदेस राष्ट्यत ध्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मच पर बिराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राइच चोधरी जी बड़े भाई संजय जारी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव है और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सौहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है आदर नियप्रधान मंतरी जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके देक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अदर नियबिनोत ताबरे जी उप्मुक मंतरी सम्रार चोखरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिल्कुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जी एस्पिरेशन है लोगों का जी एस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्ये उप मुखमंत और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार बित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परवारी आदने विनोत तावरे जी जनता द के अध्यक्ष राजूतिवारी जी, हमारे विजारास्टिय सामीडिया परवारी संजर मयूग जी, इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले वार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भार्तिय जनता पार्टी, हिंदोस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड, इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के स बढ़ा है, जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदोस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में हैं, तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के, सब के नेताओं के सहयोग से, आदने प्रधान मंत जी के मागदर्सन में, आदने रास्टियादक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के सम में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। विस्तित तौर पर आदने बिनुत तावले जी आपको बताएंगे। लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौवीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमार संकल्प है। उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बहुत धन्यवाद। आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं। उस प्रतीक्षा के संदर्म में विधिवत घोशना और संबोधित करेंगे। हमारे यसस्वी राष्टिय महामंत्री और विहार के चौनाव प्र अबश्कार। बिहार एंडिय के सभी आधनिया नितागन। परतिय जनता पार्टी, जनतादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लोक मोर्चा। ऐसे सभी का जो एंडिय गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चौनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चौनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिय की सभी पार्टिय अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी, और सभी सीटे जीत कराएगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको गोशिक करेंगे, और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिय लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भार्टिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिय के साथ लड़ेगी, जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिय के साथ लड़ेगी, लोग जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवारा आमने आपस ने कर लिया है, इसमें बारतिय जनता पार्टी, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मदुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, अजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोधी सिवर, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित राज्य सभासांसद स्री संजे कुमार भ्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रदम आग्ड़ा करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रदानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहा और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सौहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी रामविलास को पाँच सीड मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जी और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंतरी जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिम मंतरी जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मंतरी सम्राठ चौखरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिल्कुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का ते इतना assessment नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांचा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो inspiration है लोगों का inspiration बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 seat है वो 2024 में इंडिये कट्वंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्रिये उप मुखमंत्री और बिहार भाजपा की प बित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारती जनता पाटी के परवारी आदनिय मिनोत तावरे जी जनता देलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदनिय संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिजा रास्टिय सांवीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी परदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भार्तिय जंता पार्टिय अवाम लोग जनसक्ती पार्टिय और जंता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बधनवाद। आदने विनुत तावरे जी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पारटी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो एंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कराएंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जंतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोधी सिवर, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित राज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ज्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जाजी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मि पार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंभाय मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्विनेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उपमुक्र मंत्री सम्राठ चोखरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे सा थी है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार गी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप द और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आ आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे विजा रास्टिय सामीडिया परभारी संजे महुग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्तिय जनता पाटी हिंदु और पाटियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पाटियों के सब के नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आदने रास्टिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुक मंत्री आदने नितिस कुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी आदने जीतनामा जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तौर पर आदने बिनुतावड़े जी आपको बताएंगे, लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रथ हैं, उस प्रतीक्षा के संदर्म में बिधिवत गोसना और संबोधित करेंगे, हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महामंत्री और विहार के चौनाव प्रभारी मानने विनोत तावरे जी, मेरा सभीने निवेदन होगा मानने व सभी आदर्निय नितागन, भारतिय जन्ता पार्टी, जन्तादल उनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लोक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चौनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चौनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिये जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल युनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्ट्रियल लोक मोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवारा आमने आपस ने कर लिया है, इसमें भारतिये जनता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवार, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी से लिएगे, और हमारे रास्तिये महमंत्री, वानियस विनोत ताउरे जी है, हमारे भारतिय जनतापाटी के माननीयी प्रदेश अध्यक्ष और उपमख मंत्री स्री समराज चौधरी जी है, जनता दलिव के यसस्वी रास्तिय महमंत्री, और नो निर्वाचित राज्यसभा सांसद स्री संजे कुमार ज्याजी है, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ 40 की 40 सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो 400 पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितिर्श कुमार जी जीतर नाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सोहातपूर बातावरण में लोग ज पारगेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे सांसद संजे कुमार जाजी से कि आपको संबोधित करेंगे मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर नियप्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उप्मुक्र मंत्री सम्राट चौखरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अज्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे स हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभा में और अभी जो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आए बहुत है अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार के प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे रिजा रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवस्वी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भार्तिय जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आजने राष्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद। आदने विनुत तावरेजी से क्या आपको संभोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, भारतिय जन्ता पारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पारटी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महाराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जाहनाबाद, और शिवार, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुही, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट, ऐसे चालीज सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओं लडेंगे, और फिर एक बार मोधी से लिएगे, और हमारे राष्टिये महामंत्री, वानिये विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराच चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश द्यक्ष नडडा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समरार चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधान मंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी गामविलास को पाच सी पार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नें भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका डिक्तिगत इंवाल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उप्रमुक मंत्री सम्रार चोखरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लग लग रहे थे उस बार भी मारजिन आप देख और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आ आने वाले चुनाओं में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको स आदने विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजय जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारी रिधारास्टिय सांद मीडिया परवारी संजय मह्यूग जी हिंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भार्तिय जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नडडा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आदने विनुत तावरेजी से के आपको संभोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, भारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी पाच सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है। इसमें बार्तिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जंतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपूरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनशक्ता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, पोर विधायक स्री राजुतिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, स्री राजुतिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसम अधी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सी सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निबिनोत ताबरे जी उप मुक्र मंत्री सम्राठ चौथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हम कुछ नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम गूंते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलब्लपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का जो इस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये का ट्मंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्ये उप मुख मंत्री और बहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करें जी नमस्कार वित्रो आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जन्सक्ती पार्टी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सां मीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पार्टीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्टीय जिन्ता पार्टी, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टीयों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद। आपने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आधनिया नितागन, भारतिय जन्ता पारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशित करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महाराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवार, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, अजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्ट्रिय लोक मोर्चा काराकाट, ऐसे चालीज सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सिपूर, और हमारे राष्ट्रिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्ट्रिय महामंत्री और नो निर्वाचित राज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स सभी नेताओं से एक बहुत अच्छे सवादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीड मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने क का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग भिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई म कि आपको संभोधित करें तो मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनी प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रेव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे ची जी मुक्मंत्री समराच चोफरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखियेगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभा में और अभी जो परिस्थित इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आख अंच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्मेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावडे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजेजा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजूतिवारी जी अमारे रिदा हरास्टिय सामीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सीर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुक मंत्री आजने नितीश कुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदने बिनो तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद्र मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नव और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महामंत्री और बहार के चौनाव प्रभारी मानने विनो तावड़े जी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनो तावड़े जी से कि आपको संबोधित करें नवस्कार बियार एंडिये के सभी आधनिया निताधन भारतिय जन्ता पार्टी जन्तादल युनाइटेड लोग जन्शक्ति पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पतना साहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमिकी नगर सितामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मदेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट ऐसे चालीज सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी सब्सक्तिपूर और हमारे राष्टिये महामंत्री वानिये विनोत तावरे जी है हमारे भारतिये जनता पार्टि के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराच चौधरी जी है जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजय कुमारज्या जी है लोग जनसक्ती पार्टि के माननिये प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी है हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी है हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन सक्ति पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समरार चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पासवान जी, और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी, जीतरनाम माझी जी, और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में, लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को पाच सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ, और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ, कि जो आपने टारगेट रखा है, चालीस को चालीस सीट जीतने का, उसमें निशित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे, और साथ ही में जो प्रधान मं मुदी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे, मेरा विनमर निवेदन है, जनता देलिव के राष्टिये महा सचिव, सांसद, संजे कुमार ज्याजी से, कि आपको संभोधित करेंगे, मैं धन्यबाद देता हूँ, कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है, अधरनी प्रधान मंतरी जी, स्री नेंदर मोदी जी, बिहार में खास करके, गिरिव मंतरी जी का अब इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इन्वाल्मेंट रहा सारे चीजों में, यो अभी सा सीट फाइनल हुआ है, जो प्रभारी हैं, अधरनी बिनोत ताबरे जी, उप मुक्रमंतरी सम्रार चोहरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष हैं, संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गय है, और जो हमारे नेता है, नितिस कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखियेगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था, एक दो को छोड़ करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभा में, और अभी जो अपना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है, लोगों की आकांच्छा बरही है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी, तो बिहार में जो डबलपिंट का, विकास का गाथा है, और बड़ा काम होगा वहां पर, तो वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेकर आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत्स मानने समराट चौदरी जी से आग्रह करेंगे, कि आपको सम्भोधित करेंगे, जी नमस्कार मित्रों, आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी, जनता देलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी, लोग जनसकती पार्टी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी आज देश के यस प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में चालिस की चालिस सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टीओं के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे पार्टी जनता पार्टी, लोग जनसकती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टीओं का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टीओं के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बदनवाद। आदने विनूत तावरेजी से कि आपको संभोधित करें। नमस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ति पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतनासाहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अद्ध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री सम्राठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्ध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदुस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्ध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्ध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्ध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता और मंच पर बिराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राभ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा ध बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानमंत्री जो 400 पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी, और हमारे जनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है, 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही मे जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है, 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे. मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्हाजी से कि आपको संबोधित करेंगे. मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोधी जी, बिहार में खास करके ग्रिम मंत्री जी का बिसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इन्वाल्मेंट रहा सारे चीजों में, जो अभी सारा जीट फाइनल हुआ है, जो प्रभारी है, अधरनिय बिनोत ताबरे जी, उप मुक्रमंत्री समरार चौथरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं, संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो उननिस में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके, जहां डो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावें, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बहार का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहे हैं, या जो काम हुआ है, और लोगों की आकांच्छा बरही है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी, तो बिहार में जो डबलपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर, तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का, जो एस्पिरेशन बड़ा है, निसीत रूप से आने वाले चुनाव में, बिहार जो 40 का 40 सीट है, वो दो हजार चौबिस में इंडिये का ठ् अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौदरी जी से आग्रा करेंगे, कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों, आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावडे जी, जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी, लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी, हमारे रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मयूग जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सीर जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भार्तिय जनता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और जनता दल उनाइटेड, इस बार दो और पार्टियों का सहियोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पीछले बार महा गट बंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के, सब के नेताओं के सहियोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से, बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आदने बिनुत ताबले जी आपको बताएंगे, लेकि असपस्ट है कि 2024 में, फिर से नरेंद मुझी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद। आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं, उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोसना और संबोधित करेंगे, हमारे यसस्वी रास्तिय महमंत्री और विहार के शणाव प्रभारी मानने विनोत तावरे जी, मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत ता सभी आधनिय नितागन, भारतिय जन्तापारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमी की नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी सिवागे और हमारे राष्टिये महामंत्री वान्ये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जन्वता पार्टी के और उपमुख मंत्री स्री समराट चौधरी जी है जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी है लोग जन्सक्ति पार्टी के मानिनिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजू तिवारी जी है हिंदोस्तानी आवाम मूर्चा के मानिनिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीष कुमार जी है हम सर्व प्रसम अग्डरह करेंगे अपने लोग जन्सक्ति पार्टी के प्रदेश के मानिनिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। बिनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं। बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देनों, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है। देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है। निश्चित रूप से हम अपने विहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में माज सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है, चालीस को चालीस सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मं मंत्री नेंद्र मोदी तीसरी पार प्रधान मंत्री बनेंगे. मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें. मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी, स्री नेंद्र मोदी जी, बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इन्वाल्मेंट रहा सारे चीजों में, जो अभी सा सम्राठ चौधरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया, हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है, और ज छोड करके, जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाब है, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्षन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर का इतना assessment नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो development का, विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर, तो मुझे लगता है, वो जो inspiration है लोगों का, जो inspiration बड़ा है, निसीत रूप से आने वाले चुनाव में, बिहार जो 40 का 40 seat है, वो 2024 में इंडिये का ट्वंदन लेके आएगा, बहुत है। अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और विहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे, कि आपको सम्भोधित करेंगे। लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी, हमारे रिधारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदान मंत् तृत्रित में, बिहार में, चालिस की चालिस सिर जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले वार हम लोग तीन पाटीओं के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भार्तिय जनता पाटी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पाटी और जनता दल उनाइटेड, इस वार दो और पाटीओं का सहियोग हम लोगों के साथ बड़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समें था, जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीओं के, सब के नेताओं के सहियोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्टिय अदक्ष, जपी नड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदन जीतनामा जी जी आदने उपेंद्र कुस्वाह जी सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तौर पर आदने बिनुतावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौवीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद जो आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महामंत्री और बहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनाए निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे नवस्कार बहार एंडिये के सभी आधर्णिया नितागण भारतिय जन्ता पारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्ट्रिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पारटिया अपनी पूरी ताकत से चालिस के चालिस सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी यह हमारा विश्वास है हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोग जनशक्ती पारटी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिय जनता पार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सीतामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्ट्रिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी से लिए, और हमारे रास्तिये महामंत्री, वानिये विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष और उप्मुख मंत्री, श्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलियू के यसस्वी रास्तिये महामंत्री, और नौ निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अद्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ 40 की 40 सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो 400 पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितिश कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रध मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्ट्रिय महासचियों सांसद संजे कुमार जहाजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मुक्र मंत्री सम्राट चौथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो भी एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काट इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहे हैं या जो काम हुआ है लोगों की आख अंच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहा जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेकर आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराट चौधरी जी से आग्रह करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजेज्जा जी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिधा रास्टिय सां मीडिया परवारी संजे महिज्जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीज जी आज देश के यसवस्वी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सीर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्तिय जन्ता पार्टी, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टीयों का सहीयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पार्टीयों के सबके नेताओं के सहीयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुक मंत्री आजने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आजने चिराग पासवान जी, आजने जीतनामा जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं, विस्तित तौर पर आदने बिनुतावड़े जी आपको बताएंगे, लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। जी से कि आपको संबोधित करें। सबी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चौणाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चौणाव चिन्न अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी, और सभी सिटे जीत कराएगी। यह हमारा विश्वास है, हमने कहा था कि 48 घंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको गोशिक करेंगे, और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिये जनता पार्टी 17 सिटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल युनाइटेट 16 सिटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोग जनशक्ती पार्टी 5 सिटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सिट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा एक सिट पर, ऐसे सिटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है, इसमें बारतिय जनता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मदुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, 17 सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपूरा, गोपालगंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, अजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सिपूर, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजय कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजुतिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजुतिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ध्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निये प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मुक्रमंत्री सम्राट चोफरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हम के जो अध्यक्ष हैं संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल अमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाब है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिल्कुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आक अंच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्मेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जो एस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करें जी नमस्कार बित्रो आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारती जनता पाटी के प्रवारी आदनी मिनोत तावडे जी जनता जलियू के नेता और राससवा के सांसद आदनी संजय जा जी लोग जनसकती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजुतिवारी जी हमारे विधारास्टिय सा मीडिया परवारी संजय मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सीर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भार्तिय जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नडड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आदने विनुत तावरेजी से क्या आपको संभोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाओ लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाओ चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल युनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बट्वारा आमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्ता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बकसर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर, एंडिये, बियार में, मजबूती से, आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार, मोधी से, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री, श्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित राज्य सभासांसद, श्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूं और देश के सश्वी परदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूं, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्टिय ध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समरार चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टिय महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सी पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंवाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उप मुख मंत्री सम्राठ चोखरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे सा थी है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप द और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की का अंच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जिस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुन कंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परवारी आदने विनोत तावरे ज जनता दिलियू के नेता और रासवा के सांसर दादने संजे जा जी लोग जन सक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे विजा रास्टिय सामीडिया परवारी संजे महिउक जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिली के प्रदेश अ जनीज जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जनता पार्टी हिंदुस्तानी अवाम लोग जनसक्ती पार पार्टी और जनतादल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पाचो पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में आदने रास्टिय अदक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुक मंत्री आदने नितिस कुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी आदने जीतना मां जी जी आदने उपेंद कुस्वाह जी सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदने बिनुत अबले जी आपको बताएंगे लेकि असपस्ट है कि 2024 में फिर से नरेंद मुझी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बदनवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्त्वी रास्त्रिय महमंत्री और विहार के चुनाव प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से कि आपको संबोधित करेंगे हमारे नवस्कार विहार एंडिये के सभी आधनिया निताधन पारतिय जनता पार्टी जनतादल युनाइटेड लोग जन्शक्ति पार्टी हिंदूस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी यह अमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोकमोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिय जनता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी अररिया, दरबंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनता दल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपूरा, गोपालगंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनशक्ता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिनता पार्टी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेर सद्यक्ष समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और डेश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पासवान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को पाच स पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंवाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार जहाजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उपमुक मंत्री सम्रार चोधरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझ अब हम अपने लोग प्रिये उपमुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत्स मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पार्टी के परवारी आदने विनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजेज जाजी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिजारास्टिय सां मीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे पार्तिय जन्ता पार्टी, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टीयों का सहीयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचों पार्टीयों के, सब के नेताओं के सहीयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्टिया दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालीश सिर जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बदनवाद। आदने विनूत तावरेजी से कि आपको संभोधित करा। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पार्तिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कराएंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट सोला सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी पाच सीटों पर। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महाराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतनासाहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवार, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी से पारेंगे, और हमारे रास्किये महामंत्री, वानिये विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराच चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी रास्किये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेर सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को पाँच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोधी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इन्वॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही ह बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइट में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना assessment नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो development का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो inspiration है लोगों का अज inspiration बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीठ है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समर चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राज सवा के सांसद आदने संजर जा जी हमारे रिधारास्टिय सामीडिया परवारी संजर मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहीव हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे हिंदु रिस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समेंथा जो RLM के तोर पर आज के तारिक में हैं तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पाचो पार्टियों के सब के नेताओं के सहीव हम से आदनि प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आदनि ग्री मंत्री जी क और बिहार के मुक्मंत्री आदने नितिश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम घटमंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। विस्तित तौर पर आदाने बिनुत तावडे जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौवीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्त्वी रास्त्रिय महमंत्री और विहार के चौनाव प्रभारी मानने विनोत तावरे जी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत तावरे जी से कि आपको संबोधित करेंगे हमारे नवस्कार विहार एंडिये के सभी आधनिया नितागंड पार्तिय जनता पार्टी जनतादल युनाइटेड लोग जन्शक्ति पार्टी हिंदूस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनतादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोग जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा 1 सीट पर ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिय जनता पार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पटनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पूर्णिया मदेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिया लोक मूर्चा कारागाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे और फिर एक बार मोदी से और हमारे रास्तिये महामंत्री वानिये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं जनता दलियू के यसस्वी रास्टिय महामंत्री और नौ निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजय कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ति पार्टी के मानिनिय प्रदेस अद्यक्ष पोर विधायक श्री राजुतिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के मानिनिय प्रदेस श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्रा करेंगे अपने लोग जन सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी परदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरने ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नड्डा जी को धन्यवाद करता हूँ, और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सध्यक्ष सम्राभ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचीव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और डेश के प्रदानवंतरी जो 400 पार का, जो उन्होंने संकल् हमनों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने विहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदरीनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंतरी आदरीनी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपू है, चालीस को चालीस सिर जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करेंगे मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंतरी जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंतरी जी का इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उप्रमुक मंतरी सम्रार चौषरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे सा थी है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप द और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आ आने वाले चुनाओं में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करें जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पार्टी के परवारी आदने विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजन जा जी लोग जन सक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे रिजा रास्टिय सांसद मीडिया परवारी संजय महिउक जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर्फ जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टियों का सहीयोग हम लोग के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLSP उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पाचो पार्टियों के सबके नेताओं के सहीयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आपने विनूत तावरेजी से के आपको संभोधित करें। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आधनिया नितागन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्ता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा आमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्ता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवार, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री सम्राठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक श्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, खालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी परधान मंतरी जी को धनिवाद करता हूँ, आद्रिनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को जीत रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पा जाने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग भीहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नें कुमार जहाजी से कि आपको संभोधित करें। पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजीन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां डो लाक से उपर का मारजीन रहा लोग सभाव में। और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है। जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में। मैं बाहर काटते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहे हैं या जो काम हुआ है। लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर। मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का अज इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है। लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे। जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदनिय मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदनिय संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी, हमारे विधारास्टिय सामीडिया परवारी संजे मह्यूग जी, इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमा रहा है, और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भारतिय जनता पार्टी, हिंदोस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसकती पार्टी और जनता दल उनाइटेड, इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ तो मैं यह बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष, जपिनड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार क मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी आदने जीतना मां जी जी आदने उपेंद कुस्वाह जी सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदने बिनो तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि 2024 में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रथ हैं उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्टिय महमंत्री और विहार के स्वणाव प्रभारी मानने विनोत तावरे जी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरे जी से कि आपको संबोधित करें नवस्कार बियार एंडिय के सभी आदर्णिय नितागन परतिय जनता परटी जनता दल युनाइटेड लोग जन्शक्ति परटी हिंदूस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुकमोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिय गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले परटी के अपने अपने चुनाव चिनन अपने अपने सिटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिय की सभी पार्टिय अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटे जीत कर रहेंगी यह अमारा विश्वास है हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिय लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पार्टी 17 सिटे एंडिय के साथ लड़ेगी जनता दल यूनाइटेट 16 सिटों पर इंडिय के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी पाँच सिटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सिट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सिट पर ऐसे सिटों का बटवार हमने आपस में कर लिया है इसमें बारतिय जनता पार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पटना साहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहानाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोदी सिवर्टिय लोग जनशक्ति पारटी और हमारे राष्टिये महामंत्री वानिये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जनशक्ता पारटी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराच चौधरी जी हैं जनशक्ता दलियू के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसर स्री संजय कुमारज्या जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजुतिवारी जी हैं हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन सक्ति पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जदियु के जो राष्टी महा सचियु हैं, और हमारे संजय मयूख जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानवंतरी जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहा के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी, और हमारे लोगप्रिय मुखमंतरी आदेणी नितियस कुमार जी, जीतनाम माझी जी, और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी गाम बिलास को पां बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंतरी नेन भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे. मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इन्वॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही ह बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइट में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड करके जहां डो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचत का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जिस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बह जी नमस्कार वित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावडे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजन जा जी लोग जन सक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्ध्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे विजारास्टिय सांवीडिया परवारी संजय महयूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्ध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आ चालीश सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद, आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं, उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे, हमारे यसस्त्वी रा ने विनूत तावरे जी से के आपको संबोधित करेंगे, नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदर्निया नितागन, भारतिय जनता पार्टी, जनतादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा, ऐसे सभी का जो एंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी चालीस सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से चालीस के चालीस सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे, और आज हमने सीटे कौन सी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर और सासाराम, 17 सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सीतामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोधी से लिए, और हमारे राष्टिये महामंत्री, वानिये विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री, और नौ निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अद्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्रार चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और डेश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली ह मैं धन्यवाद करता हूं और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूं कि जो आप ने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्रे नेंदर मोधी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नी बिनोत ताबरे जी उपमुक्र मंत्री सम्रार चोथरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देख करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार म बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जो एस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिधा रास्टिय सां मिडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पाटीयों का सहियोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के, सब के नेताओं के सहियोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। आपने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बियार इंडिये के सभी आधनिया नितागन, भारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट सोला सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी पांच सीटों पर। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है। इसमें बार्तिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महाराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, पाटली पुत्र, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवार, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्ट्रिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे चालीज सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सिटों और राष्ट्रिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, और उपमुख मंत्री, श्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्ट्रिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद, श्री संजय कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रा करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीड मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचिव सांसद संजे कुमार जाजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निये प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मुक्त मंत्री सम्राट चौथरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल अमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लड़ रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्मेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जो एस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्ये उप मुख मंत्री और बहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार वित्रो आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारती जन्ता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता देलि Works के नेता और रासवा के सांसद आदने सन्जय जा जी लोग जन सक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे विधारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिया दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुक मंत्री आजने नितीश कुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तौर पर आदने बिनो तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बदनवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्त्वी राष्ट्रिय महामंत्री और विहार के चौनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत नवश्कार बियार एंडिये के सभी आधनिया नितागन पारतिय जनता पारटी जनता दल युनाइटेड लोग जन्शक्ति पारटी हिंदूस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पारटी पाच सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर माराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पतना साहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराब सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली अजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट ऐसे 40 सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी से और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सफ़ी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ज्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और डेश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पासवान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिल में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेम भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचिव सांसद संजे कुमार जहाजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनी प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनी बिनोत ताबरे जी उप मुक्रमंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे सा थी है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप द और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आ आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीठ है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपमें लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराट चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पार्टी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदने संजन जाजी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिजा रास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जनता पार्टी लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने रास्टिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में, और बिहार के मुक मंत्री आदने नितीस कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीत लेकिन अस्पस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बधनवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्टिय महामंत्री और विहार के चौनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत ता सभी आधनिया नितागन, भारतिय जन्तापार्टी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाओ लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाओ चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहानाबाद और शिवार लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली हाजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोदी सिवागल और हमारे राष्टिये महामंत्री वान्ये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जन्टा पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी गृह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नड़ा जी को धन्यवाद करता हूँ और मंच पर बिराजमान विनुत तावड़े जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्रार चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जदियू के जो राष्टी महा सचियू हैं, और हमारे संजय मयूख जी और हमारे साथी हम के जो हैं। मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देना हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलबाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिह के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेनी नितियस कुमार जी, जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी गाम बिलास को पाच इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नें भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत जी से कि आपको संभोधित करें। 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 मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वह मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्ये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पार्टी के परवारी आदने विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे विजा रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचों पार्टियों के, सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में, और बिहार के मुक मंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने मां जी जी आदने उपेंद्र कुस्वाह जी सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तौर पर आदने बिनुत ताबले जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि 2024 में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में विधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महमंत्री और बहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे नवस्कार बहार एंडिये के सभी आधर्णिया नितागन भारतिय जन्तापारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पार्टी पाच सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमी की नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मदेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी सिवागल और हमारे राष्टिये महामंत्री वान्ये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जन्टा पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजुतिवारी जी हैं हैं लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोजित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर बिराजमान बिनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ती सियम प्रदेर सद्यक्ष सम्राज चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दें हूँ चालिस की चालिस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पांच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है चालिस को चालिस सीट जीतने का उसमें निश्चीत रुप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो परधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंद्वाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे। मेरा विनमर निवेधन है जनता देलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें। मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी, स्री नेंद्र मोदी जी, बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इन्वॉल्मेंट रहा सारे चीजों में, जो अभी सार अधरनिय बिनोत ताबरे जी, मुक्रमंत्री सम्रार चौथरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं, संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया, हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे सा मार्जिन आप देखियेगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड करके, जहां डो लाक से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाब है, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्षन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर है बिहार में, मैं बाहर काचते इतना assessment नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है, लोगों की आकांच्छा बरही है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी, तो बिहार में जो development का, विकास का गाथा है, और बड़ा काम होगा वहां प अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे, कि आपको सम्भोधित करेंगे। लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी, हमारे विजारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदान मंत स्री जी के नित्रित में, बिहार में 40 की 40 से जीतने का लग्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे, भारतिय जनता पाटी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पाटी और जनता दल उनाइटेड, इस बार दो औ और पार्टीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के, सभी नेताओं के सहयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्टिय अदक्ष, जपी नड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिरा तोर पर आदाने बिनुत तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि 2024 में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बधनवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्ट्रिय महमंत्री और विहार के शणाव प्रभारी मानने विनुत तावरे जी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनुत तावरे जी से के आपको संबोधित करेंगे नवस्कार बियार एंडिये के सभी आधनिया निताधन पर्तिय जनता पर्टी जनता दल युनाइटेड लोग जन्शक्ति पर्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पर अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी यह अमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिये जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनतादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोग जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है इसमें बारतिय जनतापार्टी 5 चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर माराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पत्नासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पुर्णिया मदेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिया लोक मूर्चा कारागाट ऐसे चालीश सिटों पर इंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे और फिर एक बार मोदी से भारतिय जनटा परटी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष और उपमुक मंतरी स्री समराद चौधरी जी है जनटा दलियू के यसस्वी राष्टियए महामंत्री और नौ निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजय कुमार ज्या जी हैं, लोग जंसक्ती पार्टी के मानिनिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मूर्चा के मानिनिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सरव प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जंसक्ती पार्टी के प्रदेश के मानिनिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से क आपको सम्मोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आधरिनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश राष्टिय द्यक्ष नडड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राड चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टिय महा सचिव हैं, और हमारे संज धन्यवाद इसले देनों, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और डेश के प्रधानवंत्री जो 400 पार का, जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे न एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ, और ये पूरी आपनों को बिश्वास दिलाता हूँ, जो आपने टार्गेट रखा है, 40 को 40 सीट जीतने का, उसमें निश्चित रूप स इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है, 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंतरी नेंवाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत कि आपको संभोधित करें। मुक्रमंतरी समराच चौथरी जी, हमारे राजूत उभारी जी और हम के जो अध्यक्ष हैं संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है। बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया। हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है। और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावें। और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है, लोगो है, वो जो एस्पिरेशन है लोगों का, जो एस्पिरेशन बढ़ा है, निसीत रूप से आने वाले चुनाव में, बिहार जो 40 का 40 सीट है, वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की श्थित हम लोगों के बारते जनता पाटी के परवारी, आधनिय मिनोत तावरे जी, जनता दलियुके नेता और रासवा के सांसद, आधनिय संजय जाजी, लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी, हमारे विजा रास्टिये साम विडिया परभारी संजय महयूग जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों क एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे, भारतिय जंता पार्टियों का सहीयोग हम लोग के साथ बढ़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता ह कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टियों के, सब के नेताओं के सहीयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष, जपिनड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदन बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदाने बिनुत अबड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौवीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं उस प्रतीक्षा के संदर्में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महमंत्री और बहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे नवस्कार बहार एंडिये के सभी आधर्निया नितागण भारतिय जन्तापारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्ट्रिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पारटिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिये जनता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनता दल युनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोग जनशक्ती पारटी 5 सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिये जनता पार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन औरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर माराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराब सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालन्द्र जहानाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया और राष्टिय लोक मुर्चा कारा काट ऐसे 40 सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी सिवान गया वानिय विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराच चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी रास्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजय कुमार्जा जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष श्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियो सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निये प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मुख मंत्री सम्राठ चौथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल अमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्मेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जो एस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिय उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करें जी नमस्कार वित्रो आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारती जंता पाटी के प्रवारी आदनी मिनोत तावरे जी जंता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदनी संजे जा जी लोग जन सक्ति पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधारास्टिय साम वीडिया परवारी संजय मह्यूग जी हिंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवस्री प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग 3 पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जनता पार्टी, हिंदोस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, हिंदोस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टियों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद। आदने विनुत तावरेजी से के आपको संबोधित करा। नवस्कार, बिहार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, पार्तिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिये जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जनशक्ती पार्टी पाच सीटों पर, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है, इसमें भारतिये जनता पार्टी, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, 17 सीटे, जंतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर, एंडिये, बियार में, मजबूती से, आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार, मोधी से, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री, श्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद, श्री संजय कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्रिनेंदर मोधी जी बिहार में खास करके ग्रिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मुख मंत्री सम्रार चौथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आका अंच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का अज इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाओं में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आधनिय विनोत तावड़े जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आधनिय संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी अमारे रिजा रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी परदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुक मंत्री आजने नितीश कुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आदने बिनुतावड़े जी आपको बताएंगे, लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में, फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद, लेकिनों आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं, उस प्रतीक्षा के चौनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी, मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से कि आपको संबोधित कर, नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आधनिया निताधन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदूस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा, ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाओ लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाओ चिन्न, अपने अपने सीटों पर अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी, और सभी सीटे जीत कराएंगी यह हमारा विश्वास है हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर NDA लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे NDA के साथ लड़ेगी जन्ता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर NDA के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी पाच सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोकमोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा आमने आपस ने कर लिया है इसमें बारतिय जनता पार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर माराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पूर्णिया मदेपुरा गुपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जाहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हाजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदूस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिय लोक मूर्चा कारा काट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे और फिर एक बार मोदी सिटों और हमारे राष्टिये महामंत्री वानिये विनोत चावरे जी हैं हमारे भारतिये जनशक्ता पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री कुमार जी हैं हम सरव प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पारटी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको सम्भोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेशद्यक्ष नडड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेशद्यक्ष सम्राभ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टियम महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पासवान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में ल चालीस को चालीस जीतने का उशमे निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे, और साथ ही में जो परदान मंत्री का जो संकल्फ है 400 आप उसमें हम लोग पूरा करेंगे, और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंत्री नेंद्भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे। मेरा विनमर निवेदन है जनता देलिव के रास्तिये महासचिव सांसद संजे कुमार जहाजी से कि आपको संभोधित करें। मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनीय प्रधान मंत्री जी, स्री नेंद्र मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का इसे सुरूची रहता है। उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है। और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावें। और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है। जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में। अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करें। जहा जी। लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी। हमारे विधारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मयूग जी। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी। आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है। और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे। भारतिय जनता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड। इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है। जो पिछले बार महा गटवंदन में थे। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बि सबी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदने बिनुत अबले जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महामंत्री और बहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनाए निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे नवस्कार बहार एंडिये के सभी आधर्णिया नितागन भारतिय जन्ता पारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ति पार्टी 5 सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवार हमने आपस में कर लिया है इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमी की नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान बागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोदी सिवर्चा और हमारे राष्टिये महामंत्री वान्ये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजय कुमार जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी है हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अद्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ती सियम प्रदेश सद्यच सम्राइच चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जदियु के जो राष्टी महा सचियु हैं, और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है, निशित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी, और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी, और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी गामविलास को पा जार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेम भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरणिय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इन्वॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उप मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइट में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर कास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जिस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको संबोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदनिय मिनोत तावडे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदनिय संजय जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे विजा रास्टिय सांसद मिडिया परवारी संजय मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी परदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पाचो पाटीयों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रदानमंत्री जी के मागदर्सन में आदने ग्रीमंत्री जी के मागदर्सन में आदने रास्टिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आद की चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। का मानने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। ऐसे सभी का जो एंडिये गटवंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से, चालिस के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे, और आज हमने सिटे कौन सी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भार्तिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जन्ता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है, इसमें भार्तिय जन्ता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर और सासाराब, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सीतामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोधी सिवर, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ज्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जाजी जदियु के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और डेश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसम प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता देलिव के राष्टिये महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सी सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नी बिनोत ताबरे जी उप मुक्र मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजीय मयूग जी इतने सारे साथ ही है अब बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गय पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन हुआ है और लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जी एस्पिरेशन है लोगों का जी एस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये का ट्वंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जन्ता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सांसद मिडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पाटीयों का सहियोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के, सब के नेताओं के सहियोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आपने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवश्कार, बियार इंडिये के सभी आधनिया नितागन, भारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट सोला सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी पाच सीटों पर। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री सम्राठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नडड़ा जी को धन्यवाद करता हूँ और मंच पर बिराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्राइच चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं। मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पांच सीड मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को बिश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है, चालीस को चालीस सीड ज और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंतरी नेंवाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे. मेरा विनमर निवेधन है, जनता दिलिव के रास्त्रिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें. मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनी प्रधान मंतरी जी, स्री नेंदर मोधी जी, बिहार में खास करके गिरिव मंतरी जी का अब इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इंवाल्मेंट रहा सारे चीजों में, यो अभी सारा जीट फाइनल हुआ है, जो प्रभारी है, अधरनी बिनोत ताबरे जी, उप मुक्मंतरी सम्राट चोथरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष है, संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल अमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गय पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावें, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर काटते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है, आ लोगों की आकांच्छा बढ़ी है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार र वो दू हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेकर आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे, कि आपको सम्भोधित करेंगे, जी नमस्कार बित्र और रासवा के सांसर दादने संजय जा जी, लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी, हमारे विजारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूक जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष जी, आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे, भारतिय जनता पाटी, हिंदुस्तानी अवाम लोग जनसक्ती पाटी और जनतादल उनाइटेड, इस बार दो और पाटीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभ सभी लोग, सभी पाचो पाटीयों के, सब के नेताओं के सहयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने नितीस क सुमार जी के निर्देशन में आदने चिराग पासवान जी आदने जीतना मां जी जी आदने उपेंदर कुस्वाह जी सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदने बिनुत अबड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मुझी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बदनवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर में बीधिवत गोसना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्टिय महामंत्री और विहार के शुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत ताव नवस्कार बियार एंडिये के सभी आधनिया निताधन, भारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनतादल युनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा 1 सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें भारतिय जनता पार्टी 5 चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पतना साहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराब सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली अजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा काराकाट ऐसे 40 सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी से और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजय कुमार्जा जी हैं लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पांच सीड म हम लोग भिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिव मंत्री जी का इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवाल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइ जी मुक्रमंत्री समरार चोधरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है अब बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्षन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो चालिस का चालिस सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार वित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पार्टी के प्रभारी आदनिय विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राजसवा के सांसद आदनिय संजय जाजी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे विजारास्टिय सामीडिया परभारी संजय मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टियों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंदर कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालीश सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बहुत दनवाद। आदने विनूत तावरेजी से के आपको संभोधित करें। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पारटी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदूस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पारटिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी, यह हमारा विश्वास है, हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे, और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिये जनता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जनशक्ती पारटी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है, इसमें भारतिये जनता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवार, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी से लिएगे, और हमारे रास्तिये महामंत्री, वानिये विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष और उपमुख मंत्री, श्री समराच चौधरी जी हैं, जनता दलियू के यसस्वी रास्तिये महामंत्री, और नौ निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजय कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिये प्रदेश अद्व्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेर सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रदानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माझी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सी इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नें भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत से कि आपको संभोधित करें। पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजीन आप देखियेगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में। और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है। जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में। अब हम अपने लोग प्रिय उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे। जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदनिय मिनोत तावरे जी, जनता दलीयू के नेता और राजसवा के सांसद आदनिय संजेज्या जी, लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध् जर्मयूक जी, इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुन जनतादल उनाइटेड, इस बार दो और पाटीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदोस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभ सभी लोग, सभी पाचो पाटीयों के, सब के नेताओं के सहयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय अद्रक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने निती बंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं विस्तित तोर पर आदने बिनुत तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबिस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बंदनवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्टिय महमंत्री और विहार के शुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरे जी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत ता सभी आधनिय नितागन, भारतिय जन्तापार्टी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिय घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाओ लड़ेगा बले पार्टी के अपने-अपने चुनाओ चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिय की सभी पार्टिय अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 घंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिय लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिय के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिय के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्ट्यल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन आउरंगाबाद मधुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मधेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेव नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जन्शक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिय लोक मूर्चा कारागाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोधी सिवागे और हमारे राष्टिये महामंत्री वान्ये विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिये जनता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजय कुमार जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजुतिवारी जी हैं हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन सक्ति पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूख जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए देनों, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार क सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी, और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितिर्श कुमार जी, जीतनाम माजी जी, और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी गाम बिलास को पाँच सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है, चालीस को चालीस सीट जीतने का, उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे, और साथ ही में जो प्रधान मंत्री ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे। अब इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इन्वॉल्मेंट रहा सारे चीजों में, जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है, जो प्रभारी हैं, अदर निविनोत ताबरे जी, उप मुख मंत्री सम्राच चोथरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक् सारा एलाइन्स फिक्स हो गया, हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइट में कोई फाइनल बात हो पाई है, और जो हमारे नेता है, नितीज कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नही लोग सभाब है, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं, कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहे हैं या जो क इस्पिरेशन बढ़ा है, निसीत रूप से आने वाले चुनाव में, बिहार जो चालिस का चालिस सीट है, वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंतरी और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक् कमराट चौदरी जी से आग्रा करेंगे, आपको सम्भोधित करेंगे. हमारे विजारास्टिय सामीडिया परवारी संजय महयूग जी, हिंडुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदान मंतरी जी के नित्रित में, बिहार में 40 की 40 सीव जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भारतिय जंता पार्टी, हिंडुस्तानी अवाम मोर्चा, और जंता दल उनाइटेड, इस बार दो और पार्टियों का सहियोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, ह हिंडुस्तानी अवाम मोर्चा, और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के, सब के नेताओं के सहियोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में और बिहार के मुक मंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने छिराग पासवान जी, आदने जीतना मांजी जी, आदने उपेंद कुसवा जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गठवंधन में चुनाव लढने जा रह हैं, विस्ति तोर पर आदने बिनुत तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि 2024 में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीदिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्ट्रिय महमंत्री और विहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत ता सभी आधनिय निताधन, भारतिय जन्तापार्टी, जन्तादल उनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाओ लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाओ चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है इसमें भारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उजयारपूर बेगुसराय नवादा पतनासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जन्तादल युनाइटेड वालमिकी नगर सितामडी जन्जारपूर सुपोल किशन गंज कटियार पूर्णिया मदेपूरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हाजिपूर समस्तिपूर खगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोदी से लोग ज़ाएंगे और हमारे राष्टिये महामंत्री वान्ये विनोत चावरे जी हैं हमारे भारतिये जनशक्ता पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्टिये महामंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिये प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के माननिये प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सरवप्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जन सक्ति पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजुतिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रधान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ आधरनी ग्रिह मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जदियु के जो राष्टी महा सचियु हैं, और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा ध बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रदान्वंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आधरेनी चिराग पास्वान जी, और हमार सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियो सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्रे नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उपमुक मंत्री सम्रार चौधरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ह है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देख करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जी एस्पिरेशन है लोगों का जी एस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये का ट्वंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और विहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराट चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारती जन्ता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सां मिडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पाटीयों का सहीयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के, सब के नेताओं के सहीयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने गरी मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आदने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, भारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी पांच सीटों पर। इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है। इसमें बार्तिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पत्ना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जंतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सब्सक्ति, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम आग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी नेंवाई मोध जाजी से कि आपको संभोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनी प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवाल्मेंट रहा सारे चीज़ों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनी बिनोत ताबरे जी मुक्रमंत्री सम्राट चौधरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितिस कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावे और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहे हैं या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्मेंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का जो एस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार वित्रो आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पाटी के प्रवारी आधनिय मिनोत तावरे जी जन्ता दिलियूक नेता और राजसवा के सांसद आदनिय जाजी लोग जन्सकती पाटी राम विलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे विधारास्टिय साम वीडिया परभारी संजय मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग 3 पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पीछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पार्टियों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आद की चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। का मानने विनुत तावरेजी से कि आपको संबोधित करें। ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से, चालिस के चालिस सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे, और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भार्तिय जन्ता पार्टी 17 सिटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जन्ता दल यूनाइटेट 16 सिटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सिटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सिट पर, और राष्टियल लोक मोर्चा 1 सिट पर, ऐसे सिटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है, इसमें भार्तिय जन्ता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मदुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर और सासाराब, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जाहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर, एंडिये, बियार में, मजबूती से, आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार, मोदी से, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री, स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद, स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच समराच चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले देना हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमनों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पांच सीड म हम लोग भिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नें भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बने मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधरनी प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोदी जी, बिहार में खास करके ग्रेम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इंवाल्मेंट रहा सारे चीजों में, यो अभी सारा फाइनल हुआ है, जो प्रभारी हैं, अधरनी बिनोत ताबरे जी, उप मुक्रमंत्री सम्राट चौधरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हम के जो अध्यक्ष हैं, संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गय कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है, और जो हमारे नेता है, नितिस कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजीन आप देखियेगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था, एक दो को छोड़ करके, जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर काटते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है, लोगों की आकांच्छा बरही है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी, तो बिहार में जो डबलपिंट का, विकास का गाथा है, और बड़ा काम होगा वहां पर, तो मुझे लगता है, वो जो इस्पिरेशन है लोगों का, इस्पिरेशन अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे, कि आपको सम्भोधित करेंगे। लोग जन सकती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी, हमारे विजारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवस्री प्रदान मंत स्रीजी के नित्रित में, बिहार में, 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पाटीओं के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे, भारतिय जनता पाटी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जन सकती पाटी और जनता दल उनाइटेड, इस वार दो और पाटीओं का सहयोग हम लोगों के साथ बड़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में हैं, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीओं के, सभी नेताओं के सहयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आदने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चि सित तौर पर आदाने बिनो तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत बढ़नवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत है उस प्रतीक्षा के संदर्म में बिधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वी राष्टिय महामंत्री और विहार के चौनाव प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत त नवश्कार बियार इंडिये के सभी आधनिया नितागन पारतिय जनता पार्टी जनता दल युनाइटेड लोग जन्शक्ति पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लोक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी यह हमारा विश्वास है हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भार्तिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनतादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा 1 सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें भार्तिय जनता पार्टी 5 चंपारण पूर्वी चंपारण आउरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर महराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पत्नासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे जनतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सीतामडी जंजारपूर सुपौल किशन गंज कटियार पुर्णिया मदेपुरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहनाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया और राष्टिय लोक मूर्चा कारा काट ऐसे चालीश सिटों पर इंडिये बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे और फिर एक बार मोदी से चुनाओ लोक मूर्चा और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराठ चौधरी जी हैं जनता दलियू के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नौ निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं हंदोस्तानी आवाम मूर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नडड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्रार चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्ट्य महा हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लोगों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहा पूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी रामविलास को पाच सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है, चालीस को चालीस सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है चार सो पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंतरी नें भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार जहाजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके ग्रिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इन्वॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उप मंत्री सम्रार चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूंते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलपिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो म मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाओं में बिहार जो चालिस का चालिस सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कटमंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पार्टी के परवारी आदने विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और राज सवा के सांसद आदने संजें जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे विजा रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जनता पाटी हिंदुस्तानी अवाम लोग जनसक्ती पाटी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पाटीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पाचो पाटीयों के सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आदने रास्ट्रिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बदनवाद। आदने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पारटी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएगी। यह हमारा विश्वास है। हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ति पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस ने कर लिया है। इसमें भारतिय जन्ता पार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पत्नासाइब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे रास्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी रास्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोजीत करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को अच्छित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेन भाई मोधी तीस से कि आपको संभोधित करें। मुक्रमंतरी समराच चौथरी जी, हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही हैं। बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया। हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है। और जो हमारे नेता है, नितिस कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखियेगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोर करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावें। और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है, लोग आज इस्पिरेशन है लोगों का, इस्पिरेशन बढ़ा है, निसीत रूप से आने वाले चुनाव में, बिहार जो चालिस का चालिस सीठ है, वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख मंत्री और बि अस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आधनिय मिनोत तावडे जी, जनता दलियू के नेता और राज सवा के सांसद आधनिय संजय जाजी, लोग जनसकती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी, हमारे रिया रास्टिये साम परवारी संजय मह्यूक जी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है, और पीछले वार हम लोग तीन पाटियों के एलाइंस म 2019 का चुनाओ लड़े थे, भारतिय जन्ता पाटियों का सहीयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पाचो पाटियों के, सबके नेताओं के सहीयोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय अदक्ष, जपी नड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने नित बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। विस्तित तोर पर आदने बिनुत तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो 400 पार का हमा अंदर में विधिवत घोषना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्त्वी राष्ट्वे महमंत्री और बैहार के चुनाव प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से कि आपको संबोधित करें। नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आधनिया निताधन, पार्तिय जनता पार्टी, जनतादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा, ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी, और सभी सीटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे, और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर, और राष्टियल लोकमोर्चा एक सीट पर, ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है, इसमें बार्तिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उजयारपूर, बेगु सराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वाल्मिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, गया, और राष्टिय लोक मोर्चा, कारागाट, ऐसे चालीश सिटों पर, एंडिये, बियार में, मजबूती से, आने वाले चुनाओ, लडेंगे, और फिर एक बार, मोदी सिटों, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वान्य विनोत तावरे जी हैं, हमारे, भारतिय जनशक्ता पार्टी के, माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री, श्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के, यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद, स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के, माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक, स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मूर्चा, के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सरव प्रसम अग्ड़ा करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टी के, प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको सम्मोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य ज्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान बिनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जाजी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साती हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालिस की चालिस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आधनी नितिस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवाधपूर बातावरण में लोगजनसक्ति पार्टी रामविलास को पाँच सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी नेंवाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नी बिनोत ताबरे जी उपमुक्र मंत्री सम्रार चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार गी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देख करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार म बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत चौदरी और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यत मानने समराठ चौदरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारती जनता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्ध्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सामीडिया परवारी संजे मयूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्ध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस वार दो और पाटीयों का सहियोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले वार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के, सब के नेताओं के सहियोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने गरी मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। आदने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बिहार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, पारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी सत्रा सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट सोला सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी पाच सीटों पर। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जंतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपूरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा काराकाट, ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोधी सिवर, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री सम्राठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोजित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावड़े जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रदानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुख मंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को कियार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है चार सो पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंवाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंग से कि आपको संभोधित करें। मुक्रमंत्री समराच चौथरी जी, हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं संजय मयूग जी इतने सारे साथ ही हैं। बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया। हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो पाई है। और जो हमारे नेता है, नितीज कुमार जी, पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे, उस बार भी मारजिन आप देखिएगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोर करके, जहां दो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभावें। और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूनते रहें या जो काम हुआ है, लोग करता है, वो जो एस्पिरेशन है लोगों का, जो एस्पिरेशन बढ़ा है, निसीत रूप से आने वाले चुनाव में, बिहार जो चालिस का चालिस सीठ है, वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा, बहुत है, अब हम अपने लोग प्रिये उप मुख अब हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आधनिय मिनोत तावडे जी, जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आधनिय संजय जा जी, लोग जनसकती पाटी राम बिलास के परदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी, हमारे विजा रास्टिये सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी परदानमंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 से जीतने का लग्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पाटियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे, भारतिय जन्ता पाटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड, इस बार दो और पाटियों का सहीयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, हिंदुस्तानी मोर्चा और RLS पी उस समयता जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है, तो मैं यह बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पाचो पाटियों के, सबके नेताओं के सहीयोग से, आदने प्रदान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्टिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जितनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आदने बिनोतावड़े जी आपको बताएंगे, लेकिन असपस्ट है कि 2024 में फिर से नरेंद मुझी जी की सरकार और 40 की 40 सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद. आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं, उस प्रतीक्षा के संदर्म में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे, हमारे यसस्त्वी रास्त्वी महमंत्री और विहार के शणाव प्रभारी मानने विनोत तावरे जी, मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरे जी से के आपको संबोधित करेंगे, नवस्कार, बियार एंडिये के सभी आदर्निया निताधन, पर्तिय जनता पर्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पर्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पर अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से, 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कराएंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है, यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी, इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिय जनता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी, जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी, लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर और राष्ट्रियल लोक मोर्चा 1 सीट पर, ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है, इसमें बारतिय जनता पार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जनतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सीतामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गुपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पार्टी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री, स्री समराठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद, स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक, स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे, अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जदियु के जो राष्टी महा सचियु हैं, और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दें, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और डेश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का, जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को पांच सीड मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को बिश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है, चालीस को चालीस सीड ज करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंत्री नेंवाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे। अधरनी प्रधान मंत्री जी, स्री नेंदर मोदी जी, बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का इसे सुरूची रहता है, उनका ब्यक्तिगत इन्वाल्मेंट रहा सारे चीजों में, जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है, जो प्रभारी हैं, अधरनी बिनोत ताबरे जी, मुक्रमंत्री सम्रार चोधरी जी, हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष हैं, संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है, बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया, हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई फाइनल बात हो प कियेगा, तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड करके, जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव है, और अभी जो परिस्थिती है, उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्षन है, जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में, मैं बाहर काचते इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ, कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है, लोगों की आकांच्छा बरही है, और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी, तो बिहार में जो डबलप्रिंट का, विकास का गाथा है, और बड़ा काम हो अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे, ये आपको सम्भोधित करेंगे। लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजू तिवारी जी, हमारे रिधारास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी, आज देश के यसवसी प्रदान मंत स्री जी के नित्रित में, बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है, और पीछले बार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे, भारतिय जनता पाटी, हिंदुस्तानी अवाम, लोग जनसक्ती पाटी और जनता दल उनाइटेड, इस वार दो और पाटीयों का सहियोग हम लोगों के साथ बड़ा है, जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम, मोर्चा और RLS पी उस समय था, जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के, सभी नेताओं के सहियोग से, आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्टिय अदक्ष जपी नड़ा जी के मागदर्सन में, और बिहार के मुक मंत्री, आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिरा तोर पर आदाने बिनुत तावड़े जी आपको बताएंगे लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौवीस में फिर से नरेन मोजी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है उसको आगे बढ़ाना है बहुत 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 दन्यवाद आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं उस प्रतीक्षा के संदर्म में विधिवत गोशना और संबोधित करेंगे हमारे यसस्वे राष्ट्रिय महामंत्री और बहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे नवश्कार बहार एंडिये के सभी आधर्णिया नितागन भारतिय जन्तापारटी, जन्तादल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्ट्रिय लोक मोर्चा ऐसे सभी का जो एंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पारटिया अपनी पूरी ताकत से चालिस के चालिस सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी यह हमारा विश्वास है हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पारटी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जनता पारटी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी जनता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी लोग जनशक्ती पारटी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है इसमें बारतिय जनता पार्टी पश्चिम चंपारण पूर्वी चंपारण औरंगाबाद मदुवनी अररिया दर्बंगा मुजफरपूर माराज गंज सारण उज्यारपूर बेगुसराय नवादा पत्नासाहिब पाटली पुत्र आरा बक्सर और सासाराब सत्रा सीटे जंतादल युनाइटेड वालमिकी नगर सितामडी जंजारपूर सुपॉल किशन गंज कटियार पूर्णिया मदेपूरा गोपाल गंज सिवान भागलपूर बाका मुंगेर नालंदा जहानाबाद और शिवर लोग जनशक्ति पारटी वैशाली हजिपूर समस्तिपूर कगडिया और जमुई हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया और राष्ट्रिय लोक मुर्चा कारागाट ऐसे चालीज सिटों पर एंडिय बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे और फिर एक बार मोदी सब्सक्ति और हमारे राष्ट्रिय महमंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं हमारे भारतिय जनता पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष और उपमुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं जनता दलिव के यसस्वी राष्ट्रिय महमंत्री और नो निर्वाचित रज्यसभासांसद स्री संजय कुमार ज्या जी हैं लोग जंसक्ति पार्टी के माननिय प्रदेश अद्यक्ष पूर विधायक श्री राजु तिवारी जी हैं हैंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं हम सर्व पृसम आग्रह करेंगे अपने लोग जंसक्ति पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष श्री राजु तिवारी जी से कि आपको सम्भोधित करें हालो सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूं और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूं आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसम बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंवाई मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के रास्त्रिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संभोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उपमुक मंत्री सम्राठ चौथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देखिएगा त तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो अब हम अपने लोग क्ये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको संभोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सां मिडिया परवारी संजे महयूग जी इंदोस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जनता पार्टी हिंदोस्तानी अवाम लोग जनसक्ती पार्टी और जनता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदोस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आद इसकी चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। मानने विनूत तावरेजी से कि आपको संबोधित करें। ऐसे सभी का जो एंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सिटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सिटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सिटों पर ताकत लगाएगी और सभी सिटें जीत कराएगी। कि यह हमारा विश्वास है, हमने कहा था कि 48 घंटे में हम सिटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सिटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ, भारतिय जन्ता पार्टी 17 सिटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सिटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सिटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सिट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सिट पर। ऐसे सिटों का बटवारा आमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्ता पार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपोल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराठ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रदम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोजीत करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेर सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और डेश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हम लों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को पां मैं लोग बिहार में पूरा करेंगे और सत घी में जो परधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग Vor करेंगे और उस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के परधान मंत्री नेन भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संभोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरणिय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिम मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरणिय बिनोत ताबरे जी उप मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइट में कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड़ करके जहां डो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिल्कुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का अभिकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो अब हम अपने लोग क्ये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जे नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जन्ता पाटी के परवारी आदनिय मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदनिय संजन ज्या जी लोग जन्सक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सामीडिया परवारी संजय मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पाटीयों का सहियोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचों पाटीयों के, सब के नेताओं के सहियोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद्र कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर चालीश सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद, आप जो विहार विजय के लिए प्रतीक्षा रत हैं, उस प्रतीक्षा के संदर्में बीधिवत गोशना और संबोधित करेंगे, हमारे यसस्त्वी महामंत्री और बहार के चुनाओ प्रभारी मानने विनोत तावरेजी, मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनोत तावरेजी से के आपको संबोधित करेंगे, नवस्कार, बहार एंडिये के सभी आधनिया निताधन, पार्तिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा, ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाओ लड़ेगा, बले पार्टी के अपने अपने चुनाओ चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो, लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी, और सभी सीटे जीत कर रहेंगी, यह हमारा विश्वास है, हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है ये हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर NDA लड़ेगी इसकी जानकारी मैं देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे NDA के साथ लड़ेगी जन्ता दल यूनाइटेट 16 सीटों पर NDA के साथ लड़ेगी लोक जनशक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है इसमें भारतिय जन्ता पार्टी पश्चिम चंपारन, पूर्वी चंपारन, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्भंगा, मुजफर्पूर, माराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पत्नासाहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर और सासाराम सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा गया, और राष्टिय लोक मोर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनता पार्टि के माननिय प्रदेश अद्यक्ष और उप्मुक मंत्री स्री समराट चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टि के माननिय प्रदेश अद्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अद्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सरवपृसम आग्डरह करेंगे, अपने लोग जनसक्ती पार्टि के प्रदेश के माननिय प्रदेश अद्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सश्वी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ, आधरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्य द्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्ट्य महा सचिव हैं और हमारे संजय मयुक जी और हमारे साथी हम के जो हैं कि मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हो चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और डेश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के स और सभी नेताओं एक बहुत अच्छे सवादपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी रामविलास को पांच सीड मिली है मैं धन्यवाद करता हूं और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूं कि जो आप ने टार्गेट रखा है चालीस को चालीस सीड जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंतरी ने भाई वेधन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्रे नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नी बिनोत ताबरे जी उपमुक्र मंत्री सम्रार चोथरी जी हमारे राजूत उभारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देख करके जहां डो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार म बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जो एस्पिरेशन है लोगों का अज इस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग क्रिये उप मुक इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जन्ता पार्टी के परवारी आदनी मिनोत तावरे जी जन्ता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदनी संजे ज्या जी लोग जन्सत्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सां मीडिया परवारी संजे मह्यूक जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाओ लड़े थे भारतिय जिन्ता पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग सभी पार्टियों के सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आदने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवश्कार, बियार इंडिये के सभी आदनिया नितागन, भारतिय जनता पारटी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पारटी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये गटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पारटी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको गोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस में कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी 5 चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पत्ना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, 17 सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपुरा, गोपालगंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहनाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा काराकाट, ऐसे चालीश सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाव लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्टा पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्जा जी हैं, लोग जन्सक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पूर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मूर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे, अपने लोग जन्सक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें, हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूं, और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूं, आदरनी ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूं, और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नडडा जी को भी धन्यवाद करता हूं, और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यच सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी, जद्यू के जो राष्टी महा सचीव हैं, और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूँ, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानमंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी, जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली ह मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपने टार्गेट रखा है 40 को 40 जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे मेरा विनमर निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचिव सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्शिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्रे नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीज़ों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर निय बिनोत ताबरे जी उपमुक्र मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ ही है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन लोग सभाब है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूँ कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहे या जो काम हुआ ह है लोगों की आकांच्छा बढ़ी है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रुप से आन हार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष मानने समराठ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार मित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के भारते जनता पाटी के परवारी आदनी विनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदनी संजेज्जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सां मीडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवस्वी परदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारत्य जन्ता पार्टी, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टीयों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टीयों के, सब के नेताओं के सहयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतना मां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो 400 पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बदनवाद। आदने विनुत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बिहार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, भारतिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय नुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमें कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर इंडुस्तानी अवाम मोर्चा एक सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा एक सीट पर। ऐसे सीटों का बटवार आमने आपस में कर लिया है। इसमें भारतिय जन्ता पार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगु सराय, नवादा, पतना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जन्तादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जन्जारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जन्शक्ति पारटी, वैशाली, हजिपूर, समस्तिपूर, खगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा गया, और राष्टिय लोक मुर्चा कारागाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लडेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जन्शक्ता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार ज्या जी हैं, लोग जन्शक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्ड़ा करेंगे अपने लोग जन्शक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष स्री राजु तिवारी जी से कि आपको संबोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और देश के सिस्वी प्रदान मंतरी जी को धन्यवाद करता हूँ, आदरनीक ग्रिह मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेर सद्यक्ष नड़ा जी को भी धन्यवाद करता हूँ और मंच पर विराजमान विनुत तावडे जी हैं हमारे डिप्ति सियम प्रदेर सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं और हमारे संजय मयूग जी और हमारे साथी हम के जो हैं मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसलिए दया हूँ चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता हमारे नेता आदेणी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आदेणी नितियस कुमार जी जीतनाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहादपूर बातावरण में लोग जनसक्ती पार्टी राम बिलास को पां लोग बिहार में पूरा करेंगे और साथ ही में जो प्रधान मंत्री का जो संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे देश के प्रधान मंत्री नेंभाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री मेरा विनम्र निवेधन है जनता दिलिव के रास्तिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधरनिय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुरूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में जो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधरनिय बिनोत ताबरे जी उपमुक्र मंत्री सम्राठ चोथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे में बिल्कुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मारजिन आप देखिएगा त तो कोई भी सीट ऐसा नहीं था एक दो को छोड करके जहां डो लाग से उपर का मारजिन रहा लोग सभाव है और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिल्कुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर काट इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार में जो हम लोग घूमते रहें या जो काम हुआ है लोगों की आकांच्छा बरही है और कि ये डबल इंजिन की सरकार रहेगी तो बिहार में जो डबलप्रिंट का विकास का गाथा है और बड़ा काम होगा वहां पर तो मुझे लगता है वो जो इस्पिरेशन है लोगों का इस्पिरेशन बढ़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो चालिस का चालिस सीट है वो दो हजार चौबिस में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत है अब हम अपने लोग क्रिये उप मुख मंत्री और बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मानने समराथ चौधरी जी से आग्रा करेंगे कि आपको सम्भोधित करेंगे जी नमस्कार वित्रों आज इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पाटी के परभारी आदने विनोत तावरे जी जनता दिलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजय जाजी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के प्रदेश के अध्यक्ष राजूतिवारी जी हमारे रिधा रास्टिय सामीडिया परभारी संजय मह्यूग जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लक्ष हमारा है और पीछले बार हम लोग तीन पार्टियों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, लोग जनसक्ती पार्टी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पार्टियों का सहयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समें था जो RLM के तौर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पाचो पार्टियों के, सबके नेताओं के सहयोग से आदने प्रधान मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने ग्री मंत्री जी के मागदर्सन में, आदने रास्ट्रिय अदक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्सन में और बिहार के मुकमंत्री आदने नितीश कुमार जी के निर्देशन में, आदने चिराग पासवान जी, आदने जीतनामां जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गट्वंदन में चुनाव लगने जा रहे हैं। चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है। बहुत बढ़नवाद। आदने विनूत तावरेजी से के आपको संबोधित करें। नवस्कार, बिहार एंडिये के सभी आदनिया नितागन, पार्तिय जनता पार्टी, जनता दल युनाइटेड, लोग जन्शक्ति पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और राष्टिय लुक मोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न, अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से 40 के 40 सीटों पर ताकत लगाएगी। और सभी सीटे जीत कर रहेंगी। यह हमारा विश्वास है। हमने कहा था कि 48 गंटे में हम सीटों का बटवारा क्या हमें हुआ है। यह हम आपको घोशिक करेंगे और आज हमने सीटे कौनसी पार्टी के चिन्न पर एंडिये लड़ेगी। इसकी जानकारी मैं देता हूँ। भारतिय जन्ता पार्टी 17 सीटे एंडिये के साथ लड़ेगी। जन्तादल यूनाइटेट 16 सीटों पर एंडिये के साथ लड़ेगी। लोक जन्शक्ती पार्टी 5 सीटों पर, इंदुस्तानी अवाम मोर्चा 1 सीट पर और राष्टियल लोक मोर्चा 1 सीट पर। ऐसे सीटों का बटवारा हमने आपस ने कर लिया है। इसमें बारतिय जन्तापार्टी पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, आउरंगाबाद, मधुवनी, अररिया, दर्बंगा, मुजफरपूर, महराज गंज, सारण, उज्यारपूर, बेगुसराय, नवादा, पटना साहिब, पाटली पुत्र, आरा, बक्सर, और सासाराम, सत्रा सीटे, जंतादल युनाइटेड, वालमिकी नगर, सितामडी, जंजारपूर, सुपॉल, किशन गंज, कटियार, पूर्णिया, मदेपूरा, गोपाल गंज, सिवान, भागलपूर, बाका, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद, और शिवर, लोग जनशक्ति पारटी, वैशाली, हाजिपूर, समस्तिपूर, कगडिया, और जमुई, हिंदुस्तानी अवाम मूर्चा गया, और राष्टिय लोक मूर्चा काराकाट, ऐसे 40 सिटों पर एंडिये, बियार में मजबूती से आने वाले चुनाओ लड़ेंगे, और फिर एक बार मोदी से आने, और हमारे राष्टिय महामंत्री, वानिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे भारतिय जनशक्ता पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, और उपमुख मंत्री स्री समराथ चौधरी जी हैं, जनता दलिव के यसस्वी राष्टिय महामंत्री, और नो निर्वाचित रज्य सभासांसद स्री संजे कुमार्ध्या जी हैं, लोग जनसक्ती पार्टी के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, पोर विधायक स्री राजु तिवारी जी हैं, हिंदोस्तानी आवाम मोर्चा के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री रजनीश कुमार जी हैं, हम सर्व प्रसम अग्रह करेंगे अपने लोग जनसक्ती पार्टी के प्रदेश के माननिय प्रदेश अध्यक्ष, श्री राजु तिवारी जी से कि आपको संभोधित करें। हालो, सबसे पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूं, और देश के सश्वी प्रथान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूं, भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नड्डा जी को भी धन्यवाद करता हूं, और मंच पर विराजमान विनुत्तावड़े जी हैं, हमारे डिप्ति सियम प्रदेश सद्यक्ष सम्राठ चोधरी जी, बड़े भाई संजय जा जी जद्यू के जो राष्टी महा सचिव हैं, और हमारे संजय मयूख जी और हमारे साथी हम के जो हैं, मैं बहुत आज अच्छा धन्यवाद इसले दें हूं, चालीस की चालीस सीड जो बिहार में हमारे सभी नेताओं ने नेड़े लिया है, और देश के प्रधानवंत्री जो चार सो पार का जो उन्होंने संकल्प हमलों को दिलवाया है, निश्चित रूप से हम अपने बिहार के सभी सम्मानित नेता, हमारे नेता आधनी चिराग पास्वान जी और हमारे लोगप्रिय मुखमंत्री आधनी नितियस कुमार जी, जीतर नाम माजी जी और सभी नेतागर से एक बहुत अच्छे सवहातपूर बातावरण में लोगजनसक्ती पार्टी रामविलास को 5 सीट मिली है, मैं धन्यवाद करता हूँ और ये पूरी आपनों को विश्वास दिलाता हूँ कि जो आप ने टार्गेट रखा है, 40 को 40 सीट जीतने का उसमें निश्चित रूप से इस बार हम लोग बिहार में पूरा करेंगे, और साथ ही में जो प्रधान मंतरी का संकल्प है 400 पार उसमें हम लोग पूरा करेंगे, और इस बार बहुत बड़ी जीत के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे, देश के प्रधान मंतरी ने भाई मोधी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे. मेरा विनमर निवेदन है जनता दिलिव के राष्टिय महासचियों सांसद संजे कुमार ज्याजी से कि आपको संबोधित करें मैं धन्यबाद देता हूँ कि बीजेपी के जितनी लीडर्सिप है अधर निय प्रधान मंत्री जी स्री नेंदर मोदी जी बिहार में खास करके गिरिव मंत्री जी का अब इसे सुलूची रहता है उनका ब्यक्तिगत इंवॉल्मेंट रहा सारे चीजों में यो अभी सारा सीट फाइनल हुआ है जो प्रभारी है अधर नीबिनोत ताबरे जी उपमुक मंत्री सम्राठ चौथरी जी हमारे राजूत उबारी जी और हमके जो अध्यक्ष है संजिय मयूग जी इतने सारे साथ है बिहार में बिलकुल एमिकिबली सारा एलाइन्स फिक्स हो गया हमको तो नहीं लगता है कोई दूसरे साइड में कोई कोई फाइनल बात हो पाई है और जो हमारे नेता है नितीज कुमार जी पिछली बार भी 2019 में जो हम लोग लर रहे थे उस बार भी मार्जिन आप देख करके जहां दो लाग से उपर का मार्जिन रहा लोग सभाव में और अभी जो परिस्थिती है उसमें तो मुझे बिलकुल लगता है कि वन वे एलेक्शन है जमीन पर कुछ दिखाई नहीं पर रहा है बिहार में मैं बाहर का तो इतना असेस्मेंट नहीं किया हूं कि बिहार म बड़ा काम होगा वहाँ पर तो मुझे लगता है वो जे इस्पिरेशन है लोगों का अज इस्पिरेशन बड़ा है निसीत रूप से आने वाले चुनाव में बिहार जो 40 का 40 सीट है वो 2024 में इंडिये कट बंदन लेके आएगा बहुत अब हम अपने लोग प्रिये उप मु इस प्रेस कॉंफरेंस में उपस्तित हम लोगों के बारते जनता पाटी के परवारी आदने मिनोत तावरे जी जनता दलियू के नेता और रासवा के सांसद आदने संजे जा जी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास के परदेश के अद्यक्ष राजू तिवारी जी हमारे विजा रास्टिये सां मिडिया परवारी संजे मह्यूग जी इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के दिल्ली के परदेश अद्यक्ष रजनीश जी आज देश के यसवसरी प्रदान मंत्री जी के नित्रित में बिहार में 40 की 40 सिर जीतने का लग्ष हमारा है और पीछले वार हम लोग तीन पाटीयों के एलाइंस में 2019 का चुनाव लड़े थे भारतिय जन्ता पाटी, लोग जनसक्ती पाटी और जन्ता दल उनाइटेड इस बार दो और पाटीयों का सहीयोग हम लोगों के साथ बढ़ा है जो पिछले बार महा गटवंदन में थे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा और RLS पी उस समय था जो RLM के तोर पर आज के तारिक में है तो मैं ये बताना चाहता हूं कि आज सभी लोग, सभी पाटीयों के सबके नेताओं के सहीयोग से आजने प्रधान मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने ग्री मंत्री जी के मागदर्शन में, आजने रास्ट्रिय दक्ष जपिनड़ा जी के मागदर्शन में और बिहार के मुक मंत्री आजने नितीस कुमार जी के निर्देशन में, आजने चिराग पासवान जी, आजने जीतनामा जी जी, आदने उपेंद कुस्वाह जी, सभी लोगों के समती से बिहार में हम गटवंदन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, विस्तित तोर पर आदने बिनुतावड़े जी आपको बताएंगे, लेकिन असपस्ट है कि दो हजार चौबीस में फिर से नरेंद मोज जी जी की सरकार और चालिस की चालिस सिट जीत कर, देश में जो चार सो पार का हमारा संकल्प है, उसको आगे बढ़ाना है, बहुत बढ़नवाद। मेरा सविनाय निवेदन होगा मानने विनुत तावरे जी से कि आपको संबोधित करें। लुकमोर्चा। ऐसे सभी का जो इंडिये घटबंदन बिहार में एक साथ होकर चुनाव लड़ेगा। बले पार्टी के अपने अपने चुनाव चिन्न अपने अपने सीटों पे अलग हो। लेकिन सभी 40 सीटों पर पूरा एंडिये की सभी पार्टिया अपनी पूरी ताकत से चाले पूरी तो बिहार में लड़ेगा।